हेलो फ्रेंड्स कैसी हैं आप सब उमीद करती हूं आप सब मज़े में होंगी मैं भी ठीक ठाक हूं आप सभी का मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है और आज का पैटन देखिए यह मैंने क्रीम कलर और मरून कलर से बनाया है बहुत ही आसान पैटन है और देखने में ब संबाइन करेंगी तो यह पैटन बहुत सुंदर बन करके आएगा रॉंग साइड से यह कुछ इस तरह का दिखता है और इस पैटन को बनाने के लिए हमने एट के मल्टिपल में फंदे लेने हैं एट प्लस एट करके और दो फंदे हम एक्स्ट्रा लेते हैं एजे एज स्ट यहां चले गए और यह जो बॉक्स बन रहा है यह इन दोनों के बीच में आ जा रहा है तो यह 16 रो रिपीट पैटन है आठाट रो करके हम पैटन बनाते हैं तो चलिए आज हम मिल कर इस पैटन को बनाते हैं पैटन बनाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो प् बनाना सीखते हैं पैटन को बनाने के लिए मैंने एट के मल्टीपल में 24 फंदे डाले हैं और दो फंदे एक्स्टर लिया है तो टोटल हो गए 24 और 26 शबी सिस्टेच है जिन पर हम पैटन बनाएंगे पैटन बनाने से पहले आप अपने पिसंद का कोई भी बाडर बना ले और उसके बाद फिर हम सिकंट्री ओन को इसमें जोड लेंगे देखिके यहाँ पर मेरा प्रेमरी कलर रेट है और उसमें मैंने क्रीम कलर के ओल को जोड़ा है तो पैटन पहले लाइन हमें सिकंट्री कलर से यानिकी क्रीम कलर के ओल से बनना है फ्wasट्रो की बनाई हम थ्री एक फंदा बिना बुने हुए एक फंदा सीधा फिर से एक फंदा बिना बुने हुए एक फंदा सीधा और ये एक फंदा बिना बुने हुए देखें यह आठ फंदे हो गए हमारे यह हमारा एज स्टिच तीन सीधा एक फंदा बिना बुना हुआ एक सीधा एक फंदा बिना बुना हुआ एक सीधा एक फंदा बिना बुना हुआ इन्ही आठ फंदों को हमें बार बर दोहराना है तीन सीधा, एक बिना बुना हुआ, फिर से एक सीधा, एक बिना बुना हुआ, एक सीधा, एक बिना बुना हुआ, आठ फंदे हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इन्ही आठ फंदों को फिर से बुनेंगे, तीन फंदे सीधा, 1, 2, 3, एक फंदा बिना बुना हुआ, एक फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुना हुआ, एक फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुना हुआ, एक फंदा सीधा, और ये एक बिना बुना हुआ, ये आठ फंदे फि सिकेंड डुर हमारी रॉंग साइड की है कि एक एक फंदे को सीधा बुनेंगे नहीं आगे एक बार फिर इस लाल फंदे को इसकिप करेंगे उन पिछे फिर सीधा हम दो पंडा सिधा है , यह जो टंद पंड़्य के सेट इसे हम सिधा ? इस आप नहीं वुने ल्टा ? वुने मिल यह जो एक-ट थे हिंगي हमने सिर सावद्य था व्यक्न रिफिंग दाओ निनिक पंड़्य है इसे ? , गुणै Millennium आठ फंदे हो गए हमारे एक फंदा इस्किप क्योंकि ये एज इस्टीच है ये रेड फंदा भी स्किप करेंगे क्रीम फंदा सीधा फिर रेड फंदा इस्किप करेंगे क्रीम फंदा सीधा फिर रेड फंदा इस्किप करेंगे और तीन फंदे जहां पर वी एक साथ होंगे, उन्हें उल्टा बुनेंगे, रउंग साइड में, इहनी आठ पंदों को फिर से दो रॉआएंगे, यह हमने रेड फंदा SKIP किया, क्रीम फंदा सीधा, रेड फंदा SKIP करेंगे, और यह तीन फंदों का से ठा, इसलिए से उल् बुनेंगे रड फंदा इसकी एक फंदा सीधा और यह तीन फंदे सीधा नहीं उल्टा बुनना है यह हमारा एज स्टीज है कि ऐसे केंड रो हमारी कंपलीट हो गई दो लाइन हमने क्रेम कलर से बुन लिया अब हम अगला दो लाइन रेट कलर से बुनेंगे ठर्ड रो राइट साइड रेट कलर से हमने बुनाई शुरू की ये तीन फंदे हम स्किप करेंगे ये जो एक साथ थे और ये पांच फंदे हम सीधा भून लेंगे और उसके बाद फिर ये तीन फंदों का सेट आ जाएगा तीसे फिर हम स्किप कर लेंगे 5 सीधा तीन फंदे हम इसकिप फिर से 5 फंदे सीधे तीन फंदे हम इसकिप 5 फंदे सीधे ये हमारा EK गेज-स्टेच है इसे भी हम सीधा बून लेते है ठट रों हमारी complete हो गई और throw हमारी wrong side की है और throw में ये जितने भी red color के फनदे हैं इन्हें हम सीधा बून लेंगे और cream color के फनदों को skip करते जाएंगे यानि कि बिना बुने हुए दाहिनी स्लाइपर डालते जाएंगे यह देखिए इस सारे रेट फंदे हमें सीधा बुन लेना है यानि पांच फंदे हमें सीधा बुनना है और तीन फंदों को इसकिप करना है फिर से पांच फंदे सीधे और तीन फंदे इसकिप पांच फंदे सीधे इसकिप करने से पहले उनको आगे कर लेंगे और ये एक फंदा है इसे भी हम सीधा बोन लेते हैं यह हमारी फोर्थ रो कम्प्लीट हो गई दो लाइन हमने क्रीम कलर से बुना दो लाइन रेड कलर से तो अब अगला दो लाइन फिर से हम क्रीम कलर से बुनेंगे यानि फिफ्ट और शिफ्ट रो क्रीम कलर से बुनना है प्रेला फंदा हमारा एज शिट्प, तीन सीधा, एक फंदा सीधा, एक फंदा सीधा, एक फंदा सीधा। यह हमने फर्स्ट रो की तरह बुना है, आप अगर ध्यान देंगी, तो यह सिसा में अज़ फर्स्ट रो है। फिर से तीन फंदे सीधे, एक फंदा इसकीप, एक फंदा सीधा, एक फंदा इसकीप, एक फंदा सीधा, एक फंदा इसकीप, एक फंदा सीधा, और यह फंदा इसकीप, और यह हमारा एज स्टीच, यह हमारी 5th row complete हो गई, 6th row हमारी wrong side की है, यह देखिए, wrong side में 6th row की बनाई है, हमने cream color से करनी है, पहला फंदा हमारा easy stitch है, red फंदे को हम skip करेंगे, और जो single फंदे हैं उन्हें सीधा बुनेंगे, red color skip, single फंदा सीधा बुना जाएगा, red color skip करेंगे, और जो 3 फंदे का set है इसे, उल्टा बुनेंगे, 8 फंदे हो गया हमारे, पहला फंदा resist each, यह हमने skip किया, एक फंदा सीधा, यह skip किया, एक फंदा सीधा, यह skip किया, और 3 फंदों का जो भी set था, उसे हम उल्टा बुन लेंगे, फिर से red फंदा skip, single फंदा है, सीधा, red फंदा skip, single फंदा सीधा, red फंदा skip, और 3 फंदे, एक साथ हैं, तो इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे, 8 फंदे पूरे हो गए, फिर से red फंदा skip, एक फंदा सीधा, red फंदा skip, एक फंदा सीधा, red फंदा skip, और 3 फंदे उल्टे, यह हमारा edge stage, 6 तरो हमारी complete हो गई, यह देखी, दो लाइन हमने cream से बुन लिया, तो अब हम फिर से 7 और 8 तरो red फंदा से बुनेंगे, दो दो लाइन पे हमें उनका color change करना होता है, 7 तरो की बुनाई हमने कैसे करनी है, सारे फंदे हम सीधा बुनेंगे, इस बार, कोई फंदा हमें skip नहीं करना, 7 तरो में हम सारे फंदे सीधा बुन लेते हैं, इधा बुन करके 7 तरो को पूरा कर लेते हैं, 8 तरो हमारी डॉंग साइड की है, और ये भी हम red से बुनेंगे, एक लाइन हमने red से बुन लिया है, ये तो एक लाइन और बुनेंगे, पहला फंदा इसकिप करेंगे, और सारे फंदे सीधा बुन लेंगे, ताकि आगे की तरफ उल्टे उल्टे फंदे आएं, ये हम 8 तरो को 8 वी लाइन को सीधा सीधा बुन करके पूरा कर लेते हैं, और देखिए इनी 8 लाइन के साथ हमारा pattern complete हो गया, अब अगले 8 लाइन में हम pattern को repeat करेंगे, जगा को change करते हुए, ये देखिए, ये जो box हमने बना रखा है, ये यहाँ चला जाएगा, इन दो बॉ ये 9 तरो है हमारी right side की, same as first row बुनेंगे, सिर्फ जगा change करके, और दो लाइन हमने red से बुन ली है, तो अब हम फिर से 9 और 10 तरो क्रीम कलर से बुनेंगे, ये पहला फंदा हमारा age stitch है, इसे हम सीधा बुन लेते हैं, दूसरा फंदा भी सीधा, एक फंदा skip करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर से एक फंदा skip करेंगे, और ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे, लेकिया हमने जगा change कर दिया, pattern same है, सिर्फ जगा change हो गया, जब हम तीन फंदे सीधा बुन लेते हैं, एक फंदा skip करते हैं, फिर से एक फंदा सीधा एक फंदा इसकिप, एक फंदा सीधा, एक फंदा इसकिप, ये पांच फंदे हो गए हमारे, एक सीधा, एक सीधा, एक सीधा, एक सीधा, एक सीधा, एक सीधा, तो अब हम तीन फंदे सीधा बुनेंगे, टू, थ्री, तीन फंदे सीधा बुनने के बाद फिर एक फंदा इसकि एक फंदा सीधा एक फंदा इसकिप और ये टीन फंदा सीधा एक फंदा इसकिप और ये लास्ट का फंदा है ये जिस्टी चिसे सीधा देखिए हमारा जगा चेंज हो गया ये वाले सीधे फंदे यहां आगा यहां आगा और ये डिब्बी यहां बनना शुरू हो गया यहां इस पैटन को जुरूर बनाएं और कमेंट करके बताएं कि आपको ये पैटन कैसा लगा मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए